संस्क्रिट दर्षन चनल में आप सबी का स्वाज़त है दर्षन का विश्य से चल रहा है तो दर्षन में हमने वेधाद दर्षन और पूर विमांसा जो पुस्तक है अर्थ संग्रह उसके बारे में थोड़ी सी जानकारी लेली है आज हम थोड़ा सा तरक संग्रह के विशे में जा रहेंगे रूप रेख ही ही यह एक तरह से क्योंकि उसको कंठस्ती करना पड़ता है सीथे उसके बाद जो अगले बार जो बनाये जाएगी वीडियो उसमें उनकी व्यक्षें की जाएंगे तो सीथे हम तरक संगरे पर चलते हैं अनयवर्टी जी नहीं इनको लिखा है इनकी प्रणेटा है थीक है अब तरक संगरे को इसमें सुरू किया है द्रव से अलग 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 है तो हम यहाद द्रव को ले करके उनके हिस्षे करके फिर उनके जितनी भी हिश्षे किये रहे हैं वो हम इसमें सभी में देखेंगे तो द्रब ले लेते हैं पदार्थ द्रब नहीं है सबसे पहरा है पदार्थ पदार्थ है साथ पदार्थ है एक, दू, ती, चार, पांच, छे और साथ यह साथ पदार्थ है यहां से ठीक है साथ पदार्थ होते क्या है तो इसका पदार्थ पर नहीं बताया है पदार्थ से अर्था पदार्थ का जो अर्थ है ऐसा कोई भी वस्तू जिसको हम जो आखों से गिरा है वह आखों से देख सकें वो सभी पदार्थ के अंतरगत आ जाते हैं द्रब्या गोन, कर्म, सामान्या, विशेश्या, समवाया, हवाव यह सक्त पदार्थ हैं द्रब्या, गोन, कर्म, सामान्या, विशेश्या, समवाया, और अभाव यह एक चीज जानने की है जो पहला है द्रब्या यह द्रब्या, यह द्रब्या के ही से संबंद्ध रखते हैं वागी कुछ ना कुछ जैसे द्रब्या है उसमें गोन होते हैं कोई ना कोई तो गोन इसमें आ जाएंगे उन्हीं द्रब्या के कर्म भी होते हैं वो कर्म इसमें सामान्या होता है और कुछ विशेश होता है उसमें, उस पदार्त में, उस द्रब्ध में, तो उसकी विशेशता बतलाएंगे और सामान दर्शाएंगे, समवाय नित्य संबंध को समवाय काया, नित्य संबंध हा, समवाय हा, इस तरह से बोला गया है, तो नित्य जिसमें संबंध हो, जब हम आ नहीं भी होती हैं तो इस प्रकार से यहां पदार्थों की जो गिंती की गी है वो साथ प्रकार के बोले गए हैं द्रब्य गुन कर्म सामानि उशेश समवाया बावा इस तरह से बताए गया अब इनके भी हिस्से हो जाते हैं द्रब कितने प्रकार के हो जाते हैं, नव प्रकार के द्रब हो जाते हैं, ठीक है, गुण कितने प्रकार के हो जाते हैं, गुण 24 प्रकार के हो जाते हैं, कर्म 4 प्रकार के हो जाते हैं, उच्छेपन अप्छेपन आकुंचन प्रसारन उच्छेपन अप्छेपन आकुंचन प सारन गमन पांच प्रकार के हैं ये करम पांच प्रकार के हो जाते हैं सामन एक ही प्रकार दो प्रकार के होते हैं ठीक है सामन दो प्रकार के हैं विशेश ये होता है वो अनंत प्रकार का होता है समवाया अब हावा चार प्रकार का हुता है समवाय को देखेंगे भी समवाय एक प्रकार का हुता है इस तरह से ये हुते है आज उनकी संख्या देख लेते हैं कि लौ प्रकार के दरब कौन से है 24 गुन कौन से है कर्म कौन से है सामान कौन से हैं ठीक है लिखेंगे यह आम करम से आज के अबल इसको हम लिखी रहे हैं यह अलग-अलग है पुस्तक सर्द करते तो हम अलग-अलग दिखाई देते हैं इसको हम याद करना बड़ा कठिल पर जाता है यह सीधे-सीधे प्रशनों पूछ ले जाते हैं परिक्ष प्रत्वी जल तेज वायू आकाश प्रत्वी जल तेज वायू आकाश दिख काल एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ और नो दिख काल आत्मा और मन यह नो द्रब के इंतर गताते हैं प्रत्वी जल तेज वायू आकाश दिख काल आत्मा और मन यह नव द्रब माने जाते हैं इसको वह सीधे ऐसे ही याद करना है तो यह इस तरह से जाने जाते हैं अब हम गुण पर चलते हैं गुण 24 हैं प्रत्वी जल तेजवाई जो द्रब हैं उनी में कुछ गुण पाई जाते हैं मैं बताया ना यह द्रब से ही सम्मंदित सारी विवस्थां हैं आगी जितने भी हैं जो पदार्थों का नाम तुलिया है लेकि यह पदार्थ द्रब्यों से ही सम्मंदित हैं तो जो गुण है वो द्रब्यों की अंतर गती हैं तो वो पता चलेगा हमको द्रब्यों गुण के बारे में जानेंगे तो द्रब्यों में ही जाना पड़ेगा बार बार तो देख लेते हैं इसमें रूप दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे रूप रस, गंध, स्पार्ष, संख्या, परिमार, प्रतकत्व रूप रस, गंध, स्पार्ष, ख्या, परिमार, प्रतकत्व, संयोग, बिवहाग, परत्व, अपरत्व, गुरुप्त्व तीर, चोद, पंद्र, सोल, सत्र, ठार, उन्निस, वीश, एकिस, बाईश, तेईश और चोवीश रूप रस, गंध, स्पर्ष, संख्या, परिमार, परिमार का मतला होता है, माप, मापना प्रतकत्व, संयोग, बिवहाग, परत्व, परत्व, गुरुप्त्व द्रवत्व, स्नेह, शर्प, उद्धी, सुक्ष, दुख् प्रयत्न, इच्छा, द्विश, धर्म, अधर्म, संस्कार, इस तरह से ये 24 गुन हुई आते हैं, एक बार और थोड़ा से देखेंगे, द्रव्यको, प्रित्वी, जल, तेज, वायू, आकाश, दिक, काल, आत्मा, मन, रूप, रस, गंद, स्पर्ष, संख्या, परिमान, प्रतकत्व, संयोग, विभाग, परत्व, परत्व, गुरुत्व, द्रिवत्व, इस्तनेह, शब्द, बुद्धे, सुख, दुख, प्रियत् इच्छा, द्वेश, धर्म, अधर्म, संस्कार, इस तरह से ये 24 गुण है, ये पदार्थ में ही कहीं न कहीं हमको मिली जाएंगे, आगे देखेंगे, कर्म कितने होते हैं, कर्म का मतलब होता है, जो चलना ही एक तरह से कर्म के अंतर गता था, जब इसकी ब्याख्या अब तो केवल हम इसमें गणा ही करेंगे, उत्खेपान, अब खेपान, कहीं कहीं अब खेपान की जगे, अब खेपान भी दे रखा, आओ, वो साइद गलत है, वो क्यों गलत है वो ब्याख्या की दुष्टी से बताएंगी तभी, क्योंकि यह अप्छेपान ही है, ठीक है, अप्छेपान, अप्छेपान, आकुंचन, प्रसारन, गमन, इस तरह से यह पांच हर पदार्थ के गुण होते हैं, उपर जाना, नीचे जाना, सुकुरना, फैलना, गति करना, इस तरह से यह सभी दर्दों के ही गुण होते हैं, कर्म होते हैं, सामान देखते हैं, दुहें, परम, अपरम, विशेश, अनन्तह, यह अनन्त होते हैं, अब विशेश अनन्त का साताथ पर क्या है, अनन्त इसलिए है कि जो भी युह वह बर बस्तूर हैं, पदार्थ हैं, या कुछ भी है, वो भी अनन्त ही हैं, तो उनको प्रथक करने में जो अलग करने में जो अलग प्रतीत होता है जो उसकी विशेष्टा है वो ही तो अलग प्रतीत कराती है इसलिए भी अनम्त हो जाते है ठीक है सामान्य सामवाई एक हाँ ये एक है आवावा प्राग भावा प्रद्धुन्सा भावा अत्यंता भाव अन्यून्या भाव प्राग भाव प्रद्धुन्सा भाव अत्यंता भाव अन्यून्या भाव इस तरह से यह चार अभाव होते हैं और एक बार थोड़ा सा और देखेंगे इन में इसमें एक चीज़ बताता चलूँ जो पदार्थ है ये जो पदार्थ है वो वैशेशिक दर्शन की अंसार ही है मैंने अचर्चा करी थी जब शुरू में बताया था दर्शनों की बारे में तो तर्क संग्रय और तर्क वहसा की बारे में बताया था तर्क वहसा को न्या दर्शन की सामने दर्शा आया था और तर्क संग्रय को वैशेशिक दर्शन की सामने हाला कि ये दोनों पुस्तक है वैशेशिक दर्शन और न्या दर्शन दोनों से संबंदित हैं दोनों को मिलागर की ये व्याख्यां करती हैं परन्तु यह यहां जो सब्त पदार्थ हैं वो याद रखना है हमको वैश्यक्षिक दर्शन से ही संबन्दित है अब थोड़ी सी एक चीज़े आप देखते चलें एक बार और इनको देखेंगे द्रब्ब हैं नो पदार्थ कितने हैं पदार्थ हैं साथ यह पूछ लियाता है कि पदार्थ दर्शन के अरुसार पदार्थ कितने परकार के हैं या निया दर्शन के अरुसार पदार्थ कितने परकार के हैं तो वहां सूले हैं यहां सब्त पदार्थ हैं याद रखना है ये तो साट प्रकार के पतारता है द्रभ गोन कर्म सामान विशेष समवाय अभाव द्रभ कितने प्रकार के हैं यह भी प्रसुन पूछा गया है आपको बताना हैं द्रभ नव प्रकार का है प्रत्वी जल तेज वायू आठाश दिक दिक मतलई दिशा काल आत्मा और मन गुल कितनी प्रिकार के होते हैं? कर्म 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 प्रिकार के होते हैं? अनंद खतम हो जाता है इस तरह से इसको उधान दिये हैं जब इसको हम एक एक ब्याक्षाएं करेंगे तो एक दमाग में बड़े अच्छे से बैढ़ जाएगे आभी केवल इतना याद रखना है क्योंकि कभी भूल जाते हैं कि द्रब को भी याद रखना है गुल को भी कर्म को भी जब जी मस्तिस्क में पूर्ट तरह से दो-तीन बार हम याद करेंगे तो बैठ जाएगे उसके बाद फिर आगे जब इसमें ब्याक्षाओं जाएगे तो फिर कोई समस्या रही है कोई जब ब्याक्षा करते हैं प्रिथिवी किया रोपरस्की इनकी तो ये पीछे की चीजों को भी लिया जाता है इनमें तो आज के लिए उम्मीद है ये थोड़ी बात है थी आलागे इसमें कोई सम्झाने के लिए नहीं है ये तो पुस्तक से भी याद किया सकती है लेकिन फिर भी मैंने इनको चार्ट के माद्दे में से थोड़ा सा सम्झाने का प्रियास किया ये जैसे कि तयसी बिल्कुल जियों कित्यों परिक्षाओं पूछनी आती है और इसमें कुछ है ही नहीं सम्झाने के लिए तो इसमें मैं सम्झाओं क्या इसके आगे की जब प